आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी Cheesecake जो कि है Lotus Biscoff cheesecake, और इसे हम बिना बेक किए, बिना ओवन और बिना जेलेटिन के अपने homemade cream cheese के साथ बनाएंगे और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिए हैं ये Lotus Biscoff Biscuits, और ये इस तरह से बड़े पैक में भी मिल जाएंगे आपको या फिर छोटे-छोटे पैक्स भी आते हैं इसके। और मेरे पास आज ये 250 ग्राम का एक पैकेट है, बट आज की इस रेसिपी में मैं यहाँ सिर्फ 125 ग्राम बिस्किट्स यूज़ करूँगी। तो मैंने ये 125 ग्राम Lotus Biscoff Biscuits ले लिए हैं और इन बिस्किट्स को अब हम थोड़ा तोड़ कर डाल लेंगे एक ग्राइंडर जार में और इसे ग्राइंड करके इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। तो बस मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और आप देख रहे हैं कि एकदम बारीक पीस लिया मैंने इसे। तो अब हम इसे निकाल लेंगे एक बोल में और इसमें से ना दो बड़े चम्मच बिस्किट्स को मैं अलग एक कटोरी में निकाल रही हूँ। इन बिस्किट्स को हम बाद में यूज़ करेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए। तो ये वाले बिस्किट्स को हम एक बार साइड पे रखेंगे और इन बचे हुए बिस्किट्स में मैं यहाँ डाल रही हूँ छः से सात बड़े चम्मच Melted butter. मैंने यहाँ सॉल्टेड बटर यूज़ किया है, आप अनसॉल्टेड या घर का मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे मिक्स करने के बाद आप देख रहे हैं कि जो बिस्किट्स हैं ये अच्छे से क्रम्बली हो गए हैं और अगर हम इस स्टेज के ऊपर इन्हें बाइंड करेंगे तो ये अच्छे से बाइंड हो रहे हैं। तो बस हमें इसमें इतना बटर ऐड करना है। तो बिस्किट्स अब हमारे तैयार हैं। अब हम इन्हें मोल्ड में सेट करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ ये सिक्स इंच का एक लूज़ बॉटम केक टिन ली है, यानी कि इसकी जो नीचे की प्लेट है ये अलग हो जाती है ताकि Cheesecake को बाद में हमें निकालना ईजी हो। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि ये जो हमने बिस्किट्स और बटर को मिक्स करके रखा था इसे हम डाल देंगे अपने इस मोल्ड में और इसे सारे बॉटम में अच्छे से फैला लेंगे इवनली और इसे ऊपर से हल्का सा स्मूथ कर देंगे। तो चाहे तो चम्मच से या फिर स्पैचुला से स्मूथ कर लेंगे। तो इस तरह से थोड़ा स्मूथ करने के बाद अब हम किसी भी ग्लास या बोल की फ्लैट सरफेस है ना इसे ऊपर से प्रेस कर देंगे अच्छे से, ताकि जो बिस्किट्स हैं ये अच्छे से सेट हो जाए। और इस मोल्ड को अब हम फ्रिज में रख देंगे तकरीबन पंद्रह बीस मिनट के लिए, ताकि जो बिस्किट्स हैं ये अच्छे से सेट हो जाए। और तब तक हम अपनी Cheesecake की फिलिंग बनाएंगे। तो उसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक कप यानी कि 225 ग्राम Cream Cheese, और ये मेरा homemade cream cheese है। इसकी रेसिपी मैंने पहले Oreo cheesecake में शेयर की थी और उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, आप वहाँ उसे चेक कर सकते हैं। और बहुत ही आसान है इस Cream Cheese को घर पे बनाना। तो इस Cream Cheese के साथ अब हम इसमें डालेंगे biscoff spread. तो मैंने यहाँ ये biscoff spread लिया है, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसमें से मैं यहाँ आज यूज़ कर रही हूँ 150 ग्राम। तो मैंने यहाँ 150 ग्राम ये biscoff spread डाल दिया इसमें। और इन दोनों चीज़ों को अब हम विप करेंगे तब तक जब तक कि ये जो Cream Cheese है ना ये एकदम अच्छे से स्मूथ और क्रीमी ना हो जाए। और इसे मिक्स करते हुए हम इसे बीच में एक दो बार स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो सारी चीज़ें हैं ये इवनली मिक्स हो। तो बस इसे एक बार फिर से विप करेंगे। तो थोड़ी देर तक इसे विप करने के बाद अब हमारा ये Cream Cheese एकदम क्रीमी और स्मूथ हो गया है। तो बस हमारा ये Cream Cheese अब तैयार है। अब हम इसे एक साइड पे रखेंगे और एक दूसरे बोल में लेंगे आधा कप यानी कि 120 ml Cream. और मैंने यहाँ ये non dairy whipping cream use की है। इस Cream को अब हम विप करेंगे तब तक जब तक इसमें सॉफ्ट पीक्स ना बननी शुरू हो जाएं।
तो थोड़ी देर तक मैंने इसे विप कर लिया है और अब हमारी ये जो Cream है इसमें सॉफ्ट पीक्स बन रही है। इस स्टेज के ऊपर अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप यानी कि तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके यूज़ किया है। और मैंने ये जो Cream यूज़ की है ना, ये ऑलरेडी मीठी है तो मैं इसमें इतनी कम चीनी ऐड कर रही हूँ। बट अगर आप नॉर्मल Cream यूज़ कर रहे हैं तो आपको इसको चीनी की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। तो बस इसे एक बार फिर से विप करेंगे तब तक जब तक इसमें स्टिफ पीक्स ना बन जाए। तो अब हमारी इस Cream में अच्छे से स्टिफ पीक्स बन रही हैं। तो बस अब हमारी ये Cream भी बिल्कुल तैयार है। तो बस अब हम अपनी इस तैयार Cream को मिक्स करेंगे इस Cream Cheese वाले बोल में। तो इस Cream को हम ना थोड़े थोड़े पोर्शंस में इसमें ऐड करेंगे और इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे इसमें। और इसे हमें हल्के हाथों से जेंटली फोल्ड करना है इस Cream Cheese में। तो बस मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसे एक बार फिर से विप करूँगी तकरीबन टेन ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए। तो बस इसी के साथ हमारा ये Cream Cheese क्रीमी मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। अब हम अपना ये मोल्ड लेंगे और इसमें डाल देंगे अपना ये Cream Cheese वाला मिक्सचर। तो इस तरह से ये सारा मिक्सचर डाल देंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे पूरे मोल्ड में और इसे ऊपर से स्मूथ कर देंगे। तो कोई स्पैचुला या इस तरह से नाइफ से इसे स्मूथ कर लेंगे। तो बस मोल्ड अब हमारा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे फिर से एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये जो Cream Cheese है ये थोड़ा सा सेट हो जाए और फिर एंड में ना हम इसके ऊपर Spread करेंगे अपना वो biscoff spread. तो एक घंटे के बाद अब मैंने यहाँ लिया है सौ ग्राम biscoff spread और इसे मैं माइक्रोवेव में ना टेन ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए हीट कर लूँगी। तो आप देख रहे हैं कि अब हमारा ये जो Spread है ये अच्छे से एकदम मेल्टेड स्टेज में आ गया है। तो बस अब हम इसे डालेंगे अपने इस मोल्ड में। तो ये जो मोल्ड हमने फ्रिज में सेट होने के लिए रखा था इसमें अब हम डाल देंगे अपना ये मेल्टेड biscoff spread. तो इस तरह से ये सारा Spread डाल के इसे अच्छे से फैला लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में अभी से। तो इस तरह से इसे सारे मोल्ड में फैला के इसकी एक इवन लेयर बना लेंगे इसके ऊपर और हल्का सा मैं इस मोल्ड को भी रोटेट कर लूँगी ताकि ये इवनली Spread हो सारी जगह पर। तो बस इसी के साथ अब हमारा ये मोल्ड बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे फिर से फ्रिज में रख देंगे कम से कम आठ से नौ घंटे के लिए, या फिर आप इसे सारी रात के लिए रखिए ताकि जो Cheesecake है ये अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इस Cheesecake को सारी रात के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसके लिए इस मोल्ड के नीचे एक ग्लास रखेंगे और नीचे की जो प्लेट है ना उसे ऊपर की तरफ पुश करते हुए इसे केयरफुली निकाल लेंगे। तो आप देखेंगे कि ये बड़ी आसानी से बाहर आ जाएगा। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये biscoff cheesecake. आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। नीचे ये क्रंची बिस्किट्स हैं और ऊपर से ये क्रीमी Cream Cheese, साथ में ये Spread बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं। और एंड में ये जो बिस्किट्स हमने थोड़े से साइड पे रखे थे इससे हम इसकी गार्निशिंग कर देंगे। तो इस तरह से मैं इसके साइड साइड्स पे ये थोड़े से बिस्किट डाल दूँगी इसकी गार्निशिंग के लिए। आप इसकी गार्निशिंग अपनी मनपसंद किसी भी तरह से कर सकते हैं या बिल्कुल बिना गार्निश के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं, ये तब भी बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। तो इसी के साथ तैयार है हमारा ये biscoff cheesecake. तो बस अब हम इसे कट करेंगे और सर्व करेंगे।
तो आपने देखा कि कितना आसान था इसे बनाना, बिल्कुल सिंपल homemade cream cheese के साथ बनाया इसे हमने और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। और ये जो Cheesecake है ये मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगी कि आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।